ओम नमस्ट सिवाय स्वागत है आप सभी प्यारे भाई भैनों का सच्ची कहानियों की स्रंकला में जुनोंने काल मार्ग पर भी विजय प्राप्त कर ली है और नंदी की तरह नंदी की भाँ तो उनके अन्चर रूप में उनकी सेवा में काहरत है आए जानते हैं कालों के भी काल सिवभक्त महा काल की सच्ची कहानी प्राचिन काल में वारारसी नगरी में मांटी नाम के एक महायसस्वी ब्रहम्मर रहते थे वे सिवजी के बड़े भक्ते थे और सदा सिम मंतर का जबकिया करते थे प्रारब्द वस उनके कोई संतान नहीं थी इसलिए उन्होंने पुत्र की कामना से दीर्ग काल तक सिव मंत्र जब कानुष्ठन किया एक दिन भगवान संकर उनकी तपस्या से प्रसन लोकर उनके सामने प्रिकट हुए और वोले वत्स मांटी मैं तुम्हारी आराधना से प्रसन हूँ तुम्हारा मनोरत सीग्र ही पूड होगा और तुम्हें मेरे ही समान प्रभावसाली एवं सक्ति संपन में दहवी पुत्र रत्न प्राप्त होगा जो तुम्हारे समग्र वंस का उद्धार करेगा यो कहकर सिभजी अंतरधान हो गए और मांटी भगवान संकर के योगी दुरलव नैना भिराम रूप का दर्सन करके और उनसे मन्चाहा वर्दान पाकर अत्यंत हरसित हुए मांटी की पत्नी का नाम चटिका था वह महान पत्यवर्ता एवं तपस्या की तो मानो मूर्ती ही थी समय पाकर तपो मूर्ती ब्रहंबर पत्नी गरब बती हुई क्रम से गर्व बढ़ने लगा और उसके साथ साथ उस सती का तेज और भी भिख्सित हो उठा किन्त पूरे चार वर्ष ब्यतीत हो गए संतान गर्व से बाहर नहीं आई इस घटना को देखकर सभी आश्चर चकित हो गए मांटी ने सोचा कि अवस ही यह कोई अलोकिक वालक है जो गर्व से बाहर नहीं आना चाहता अतेवे अपनी पत्नी के पास जाकर गर्वस्त सिसु को संबोधन करके कहने लगे वत्स सामान पुत्र भी अपने माता पिता के आनंद को बढ़ाने वाले होते हैं फिर तुम तो अत्यंत पवित्र चरित्र वाली माता के उदर में आये हो और भगवान संकर के अनुग्रह से हमारी दीर्ग काल की तपस्या के फलस्वरूप हमें प्राप्त हुए हो एसी दसा में क्या तुम्हारे लिए यह उचित है कि तुम माता को इस प्रकार कश्ट दे रहे हो हमारी भी चिंता के काड़ वन रहे हो यह पुत्र यह मनुस जन्म ही धर्म अर्थ काम और मुच्च का साधन है सास्त्रों में इसे देवताओं के लिए भी दुर्लब बताया गया है फिर क्यों नहीं तुम सीग्र ही बाहर आकर हम सब लोगों को अनंदित करते गर्व बोला है तात जो कुछ आपने कहा हुए सब मुझे ग्यात है मैं यह भी जानता हूँ कि इस भूमंडल में मनुस जन्म अत्यंत दुर्लब है परन्त मैं काल मार्ग से अत्यंत भैवी थूँ बेदों में काल और अर्ची नाम के दो मार्गों का वड़न आता है काल मार्ग से जीव कर्मों के चक्कर में पढ़ जाता है और अर्च मार्ग से मोच की प्राप्ति होती है काल मार्ग से चलने वाले जीव चाहे पुन्नी के प्रभाव से स्वर्ग में ही क्यों न चले जाएं वहां भी उन्हें सुक्की प्राप्ति नहीं होती इसलिए वो दिमान पुरुस निरंतर इस चेश्ठा में लगे रहते हैं कि जिससे उन्हें इस गोरूप गंभीर काल मार्ग में न भटकना पड़े अतै यदि आप कोई ऐसा उपाई कर सकें जिससे मेरा मन नाना पिरकार के सांसार के दोसों से लिप्त ना हो तो मैं इस मन सिलोग में जनम ले सकता हूँ गरवस्त सिस्की इस सर्थ को सुनकर मांटी और भी भैवित हो गए उन्होंने सोचा कि भगवान संकर को छोड़कर कोने सर्थ को पूरा कर सकता है जिन्होंने किरपा करके मेरे मनोरत को पूर किया है वे ही इस सर्थ को भी पूरा करेंगे यहां सोचकर वे मन ही मन भगवान संकर की सड़ में गए और उनसे प्रार्थना करने लगे मांटी की प्रार्थना भगवान आस्तोस ने सुल ली उन्होंने अपने धर्म ग्यान वेराग एस्वरयाद को मूर्ती रूप में बुला कर कहा कि देखो मांटी पुत्र को विपरीत ग्यान हो गया है अते तुम लोग जाकर उसे समझाओ और ठीक रास्ते पर लाओ भगवान महेस्वर की आग्या पाकर वे विभूतियां साकार विग्रह धारण कर गर्वस्त सिसक्वे निकट गई और उसे संबोधित कर कहने लगी भामती मांटी पुत्र तुम किसी प्रिकार का भहना करो भगवान संकर की किरपा से हम अर्थाद धर्म ग्यान वेराग और एस्वर कभी तुम्हारे मन का परत्याग नहीं करेंगे अते तुम निर्भय होकर गर्व से बाहर निकलाओ यों कहकर वे चारों दिब्व मूर्तियां चुप हो गई उनके चुप हो जाने पर अधर्म अग्यान अवेराग और अनैस्वर भी विक्राल मूर्तियां धार कर भगवान संकर की आज्या से वहाँ पस्तित हुए और मांटि पुत्तर से कहने लगे कि तुम यद हमारे भैसे बाहर ना आते हो तो इस भैका त्याग कर दो भगवान संकर की आज्या से हम तुम्हारे भीतर कदाप प्रिवेश नहीं कर सकेंगे इस प्रिकार धर्म ग्यान वेरा के और अैस्वर तथा उनके विरोधी अधर्म अज्यान अवेरा के और अनैस्वर की आस्वासन बाड़ी को सुनकर ही वालक मांटी पुत्र अविलंब गर्व से बाहर निकलाया और कांपते कांपते रुधन करने लगा उस समय भगवान संकर की विभूतियों ने मांटी से कहा देखो मांटी तुम्हारा पुत्र अभी काल मारक के भैसे कांप और रो रहा है अते तुम्हारा है पुत्र कालवीती नाम से विख्यात होगा। यहों कहकर विभूती गड़ अपने स्वामी संकरजी के पास चले गए। भालक कालवीती सुकल पच्छ के चंद्रमा की भात क्रमसे बढ़ने लगा। पंचाचर मंत्र के परायड हो गए। उन्होंने तीत यात्रा के प्रसंग से विवेद रुद्र छेत्रों में ब्रमण किया और गुमते गुमते इस्तंब तीर्थ नामक छेत्र में पहुँचे जहां का प्रभाव। उन्होंने लोगों से पहले ही सुन रखा था। वहां वे गोर तपस्या करते हुए एकाग्र मन से रुद्र मंत्र का जब करने लगे। उन्होंने यह नियम ले लिया के सौ वर्स तक भोजन की तो कौन कहे जल की एक बूंद भी रहड नहीं करूँगा। जोही सौ वर्स समाप्त होने को आए एक अग्यात पुरुस जल से भरा हुआ गड़ा लेकर कालवीती के समी पाया और प्रणाम करके उस तपस्वी ब्रहमण से कहने लगा ये महामत कालवीती आज तुम्हारा अनुष्ठान भगवान संकर की कृपा से पूर हो गया है तुम्हें भोग प्यास सहते हुए पूरे सव बर्स हो गये हैं मैं बड़े प्रेम से अत्यंत पवित्र होकर यह जल तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ तुम कृपा करके सिस्विकार करो और मेरे सिरम को सफल करो कालवीती को वास्तम में प्यास बहुत सता रही थी अंजली भर पानी के लिए उनके प्राण छटपटा रहे थे परंतु सहसा एक अपरचित व और देखते हुए बोले आप हैं कौन आपकी जात क्या है और आपका आचार कैसा है किरपा कर बताईए आपकी जाती और आचार को जहन लेने के बाद ही मैं आपके लाए हुए जल को गिरहड कर सकता हूँ इस पर वया परचित व्यक्ति वोला तपोधन मेरे माता पिता इस मैं है या नहीं इसका भी मुझे पता नहीं है उनके विशय में भी मैं कुछ नहीं जानता मैं सदा इसी ढंग से रहता हूं आचार अथ्वा धर्म से मेरा कोई प्रयोजन नहीं है अत्य आचार की बात मैं क्या कह सकता हूं सच पूछिये तो मैं किसी आचार विचार का पाल ग्रहड नहीं कर सकता। इस संबंद में मेरे गुर्देव ने जो सुरुती सम्मत उपदेश मुझे दिया है उसे मैं आपको सुनाता हूँ। जिसके कुल का हाल अत्वा रक्त सुद्धी का पता न हो। साद व्यक्ती उसके द्वारा दिये हुए अनजल को ग्रहड नहीं करते। इसी प्रिकार जो व्यक्ती भगवान के संबंद में कुछ भी ग्यान नहीं रखता। और ना उनकी भक्ती करता है ऐसे उसके हाथ का अनजल भी ग्रहड करने योग नहीं होता। भगवान को अरपड किये विना जो व्यक्ती भोजन करता है उसे बड़ा पाप लगता है। अनजल के संबंद में सास्त्रों में दोनों बातों का विचार रखा गया है। अन्यया जल जो कुछ भी ग्रहड किया जाए वह भगवान को अरपित हो। और जिसके द्वारा वह अन अत्वा जल लाया गया है वह जात और आचार की दिश्टि से पवित्र हो। काल भीत के इन वचनों को सुनकर वह मनों से हसने लगा और बोला अरे तवस्वी तुम तप एवं विध्या से संपन होने पर भी मुझे तो नितांत मूर्ग पृतित हो। तुम्हारी इस बात को सुनकर मुझे हसी आती है अरे नादान क्या तुम नहीं जानते कि भगवान सिब सभी भूतों के अंदर समान रूप से निवास करते हैं। ऐसी दसा में किसी को पवित्र और किसी को अपवित्र कहना कदाप उजित नहीं है। अपवित्र कहकर किसी की निंदा करना प्रिकारांत से उसके अंदर रहने वाले भगवान संकर की ही निंदा करना है। जो मनुस से अपने अत्वा दूसरे के अंदर भगवान की सत्ता के संबंद में संदेह करता है मृत्तोस वेद ग्यानी मनुस के लिए विसेश रूप से भैधायक होती है फिर जरा विचारो तो सही कि जल में अपवित्ता आही कैसे सकती है जिस पात्र में मैं से लेकर आया हूँ वह मिट्टी का बना हुआ है मिट्टी भी ऐसी वैसी नहीं किन तो अवे की आग में भली भाते तपाई हुई और फिर वह जल के द्वारा सुद्ध हो चुकी है मृत्तिका जल और अगनी इन मैंसे कौन सी वस्त्व पवित्र है दोनों ही इस मिट्टी के वही तो बने हैं और मिट्टी पर ही सदा रहते हैं मेरे संसर्ग से यद जन असुचि होग सकता है तो जिस जमीन पर मैं खड़ा हूँ है जमीन भी मेरे संसर्ग से अपवित्र हो जानी चाहिए तब तो तुम्हें भूम को छोड़कर आकास में विचड़ करना होगा इन सब बातों पर विचार करने से तुम्हारी उक्ती मुझे नितांत मूर्खता पूर प्रतित होती है काल भीती ने कहा अवस ही भगवान संकर का सभी भूतों में निवास है परंथ इस बात को लेकर जो सब भूतों की विभार में समानता करता है उए अन आधिका परत्याक करके मृत्तिका अत्वा भस्म से उदर पूर्ति केओं नहीं करता क्योंकि उसके मता अनुसार अन में जो भगवान है वे ही तो मृत्तिका और भस्म में भी है परंत उसकी है मानिता ठीक नहीं परमार्थ डेश्टिसे सब कुछ सिवरूप होने पर भी विभार में भेद अवस्य है इसलिए सास्त्र में नाना प्रकार की सुद्धी के विधान पाए जाते हैं और उनके फल भी अलग-अलग निदिश्ट हुए हैं सास्त्र की आग्या के विरुद्ध आचड़ करना कदाप उचित नहीं है जो सास्त्र भगवान सिव की सत्ता सरवत्त्र बतलाते हैं वे ही विभार में भेद का भी विधान करते हैं सास्त्र की एक बात तो मानी जाए और दूसरी न मानी जाए यह कहां तक उचित है दोनों ही बातें अपनी अपनी देश्ट से ठीक हैं और दोनों की परस्पर संगती भी है सुरुती कहती है कि बाहर वीतर की पवित्यता रखो इसी बात को इतिहास पुराण इन सब्दों में कहते हैं यद परलोक में सुखी रहना चाहते हो और कश्टों से बचना चाहते हो तो सोचाचार का पालन करो प्रथी पर रहने वाले व्यक्तियों के लिए सोचाचार का पालन आवस्यक करतब है ऐसी दसा में अद्याप सुरुतियों की अभेहिलना करके सब कुछ सिम्मय है यह कहकर विभार के भेद को मिटाना चाहते हैं तो फिर बताईए क्या सुरुती प्राणाद सास्त्र व्यर्थ नहीं हो जाएंगे और आप जो है कहते हैं कि भगवान सिर्फ सभी वुटों में इस्तित हैं यह ठीक है भगवान सिर्फ सरवत रहें यह बात अच्छर से सत्ते हैं फिर भी ब्यक्ति भेद से उनकी सत्ता में भी भेद कहा जा सकता है इसके लिए मैं आपको एक दिश्टान देता हूँ यद्यप कभी सोने के गहने सुवड नाम की एक ही दात के बने हुए होते हैं तब भी सब का सोना एक ही दाम का अथवा एक ही रंग का नहीं होता उन में से एक का सोना एकदम सुद्ध टकसाली होता है दूसरे का उसकी अपेच्छा कुछ नीचे दरजे का होता है और तीसरे का और भी निक्रष्ट होता है परन्त यह तो मनना ही पड़ेगा कि सभी स्वड के गहनों में सोना मौजूद है साथ ही यह भी स्विकार करना होगा कि सभी गहनों का सोना एक सा नहीं है इसी प्रिकार भगवान से भी सभी भूतों में है अवस्य परंत एक के अंदर उनका प्रिकास अतिन्त सुद्ध है दूसरी के अंदर उह उतना सुद्ध नहीं है और तीसरी के अंदर उह और भी मलिन है इस प्रिकार समस्त पदार्थों में विभार की द्रष्टी से समता नहीं की जा सकती जिस प्रिकार निक्रष्ट स्रेडी का सोना दाह आद के द्वारा सोधित होकर क्रम से उतकर्च को प्राप्त होता है उसी प्रिकार मलिन अंतह करणक तता मलिन देह वाले जीव सोचाद के द्वारा सुद्ध होकर ही सुद्ध सिवतत्त के अधिकारी होते हैं सामान सोचाद के द्वारा सैसा सुद्ध सिवत्त का लाव संभव नहीं है इसलिए सास्त्रों में देह सोधन की आवसिक्ता बताई गई है देह सोधित होने पर ही देही स्वर्ग आद उच्छ लोकों को प्राप्त हो सकता है इस प्रिकार जो वुद्धिमान पुरुस देह सोधन की इच्छा रखते हैं बे चाहे जिस व्यक्ती से अनजल नहीं गहड करते हैं इसके विपरीत जो लोग सोचाचार का विचार न करके चाहे जिसका अनजल गहड कर लेते हैं बे पवित्रा आचड़ वाले होने पर भी कुछी समय में तमोगुड से आच्छन होका जड़ी भूत हो जाते हैं इसलिए मैं आपका यह जल गहड नहीं कर सकता इसके लिए आप मुझे छमा करें पिर भाई वैनो मांटी पुत्र काल वीती के लिए मिट्टी के पात्र में जल लेकर जो इंसान आया हुआ था वह कोई और नहीं स्वेम भगवान भोलेना थे स्वेम कालों के भी काल महा रुद्र भगवान भोलेना थी थे जो काल वीती की अंतिम परिछा लेने के लिए आयह हुए थे तपश्यात और उन्हों की बूर हो ही चुकी थी इसके पश्चात उन्होंने उस जल का क्या किया और मांटी के साथ उन्होंने किस प्रिकार का विवार किया इसे जानने के लिए जुड़े रहिए आप स्पीच्वलेंड नेचल टेक्टिंगर वड़की सच्ची कहानियों से और इसके जो वच्ची हुई कहानी है हो है मैं प्रस्तत करूँगा इसके अगले भाग में तब तक के लिए प्रेम से बोलिए ओम नमज शिवाए और जो भगवान भोले नाद भी जिनके नाम का हर समय जब करते रहते हैं आईए अब उनका भी समढ़ कर ले मिलते हैं इसी के दूसरे भाग में